Hello friends, how are you? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं indian weavers poem, जो बहुत ही प्यारी सी पोएम है। Sarojini Naidu जी ने इन्हें लिखा है। ये पोएम इतना इम्पॉर्टेंट और इतना मतलब हमारे लाइफ के 3 स्टेजेस को ये शो करता है। इस पोएम में हमारे ज़िंदगी के जो महत्वपूर्ण 3 स्टेजेस हैं उनको इन्होंने बहुत अच्छे से इस कविता में लिखी है। ओके, और फ्रेंड्स, Sarojini Naidu जो इंडिया की बहुत ही महान पोएटेस रह चुकी हैं, इन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता था। ओके, और आज हम इनको ये नाम से ही जानते हैं। तो ये जो पोएम है बहुत ही शॉर्ट पोएम है। इतनी बेहतरीन तरीके से इन्होंने इस लाइफ के 3 स्टेजेस को वेवर्स के सहारे, वेवर्स मतलब होता है फ्रेंड्स कपड़ा बुनने वाला, ठीक है, बुनाई करने वाला, वेवर्स मतलब बुनाई करने वाला। ओके, तो उनके सहारे ये अपनी ये 3 स्टेजेस को इन्होंने यहाँ पे अच्छे से शो किया है, बताया है। तो चलिए देख लेते हैं ये क्या कहना चाहती हैं। Weavers weaving at break of day, why do you weave a garment so gay? ये बोल रही हैं यहाँ पर कि ये indian weavers से ये क्वेश्चन कर रही हैं, जो भारत के रहने वाले, जो कपड़ा बुनने वाले जो वर्कर हैं, इनसे ये कह रही हैं, इनसे पूछ रही हैं कि weavers weaving at break of day, why do you weave a garment so gay. ये बोल रही हैं कि फ्रेंड्स ब्रेक ऑफ डे मतलब एकदम दिन शुरू होते ही, मतलब एकदम सुबह सुबह। ओके, पूछ रही है कि इतना सुबह सुबह तुम लोग इतना चमकीला, गे मतलब चमकीला, गारमेंट मतलब कपड़ा, इतना चमकीला कपड़ा क्यों बुन रहे हो? इतना सुबह सुबह इतना चमकीला कपड़ा क्यों बुन रहे हो? Blue as the wing of a helicon wild. Helicon एक जंगली पक्षी है जिसको हम किंगफिशर के नाम से जानते हैं। किंगफिशर भी इसका दूसरा नाम है, ठीक है। तो बोल रही है कि <clears throat> sorry, Kingfisher के पंख जैसा एकदम मतलब ब्लू और ये चमकीला सा कपड़ा तुम लोग इतना सुबह सुबह क्यों बुन रहे हो? We weave the robes of a new born child. तो ये वेवर्स लोग क्या जवाब दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि हम लोग एक बच्चा पैदा हुआ है उसका रोब्स मतलब ड्रेस, एक बच्चा पैदा हुआ है <clears throat> उसका हम कपड़ा बुन रहे हैं। ओके, इसका मतलब यहाँ पर हमने ये देखा कि पहले इंसान का जन्म होता है, ओके, फिर क्या होता है वो हमने उसमें देखा। अब सेकंड स्टेंजा में क्या लिखा है यहाँ पे, weavers weaving at fall of night, why do you weave a garment so bright like a plumes of a peacock purple and green. यहाँ पे ये बोल रही हैं कि फॉल ऑफ नाइट मतलब रात होने वाली है, मतलब शाम को। ये बोल रही हैं कि वेवर्स तुम लोग शाम को, इतना शाम को इतना ब्राइट सा, सो ब्राइट गारमेंट, इतना मतलब चमकीला कपड़ा क्यों बुन रहे हो, इतना शाम को चमकीला कपड़ा क्यों बुन रहे हो? Like a plumes of peacock purple and green, जो कि प्लम्स, प्लूम्स मतलब पंख, ओके, पीकॉक मोर के पंख के जैसा पर्पल ग्रीन ऐसा चमकदार कपड़ा तुम लोग शाम के टाइम पे क्यों बुन रहे हो? We weave the marriage veils of a queen. Veils मतलब होता है घूंघट, ओके, मैरिज मतलब तो पता ही है, शादी का घूंघट मतलब क्या। यहाँ पे उन लोगों ने जवाब दिया, वेवर्स लोगों ने आंसर दिया कि एक क्वीन के घूंघट हम, मतलब एक लड़की की शादी होने वाली है, मतलब क्वीन की हम क्या करने वाले हैं शादी के लिए। जब वो दुल्हन कोई बनती है, कोई भी लड़की जब शादी होती है तो घूंघट आगे करती है ना, तो उसका वो चमकीला सा हम लोग वो घूंघट तैयार कर रहे हैं, वो बुन रहे हैं हम लोग। आई बात समझ में आप लोग को? लास्ट है weavers weaving solemn and still, what do you weave in the moonlight chill. ये यहाँ पे बोल रहे हैं, sorry, white as a feather and white as a cloud. अब यहाँ पे Sarojini Naidu मतलब हमारी जो पोएटेस हैं, ये कविता में उन्होंने लिखा है और ये पूछ रही है वेवर से कि <clears throat> सोलम मतलब सीरियस, एकदम सीरियस, तुम लोग इतना सीरियस हो के चांद के प्रकाश में मतलब मून की लाइट में इतनी इतनी मतलब चिल मतलब ठंड रात में तुम लोग ये इतना सफ़ेद सफ़ेद पंख जैसा सफ़ेद और क्लाउड के जैसा एकदम सफ़ेद ये कपड़ा ऐसा क्यों बुन रहे हो तुम लोग, ऐसा मतलब वाइट वाइट कपड़ा क्यों बुन रहे हो <clears throat> इतनी रात में इतना सीरियस होके। We weave a dead man's funeral shroud. वो लोग आंसर दे रहे हैं, फ्यूनरल मतलब अंतिम संस्कार, श्राउड मतलब क्या होता है, कफन, ओके। तो वो लोगों ने आंसर दिया, कौन लोगों ने, वेवर्स लोगों ने, जो कपड़ा बुन रहे हैं उन लोगों ने आंसर दिया कि हम लोग एक आदमी की मृत्यु हो गई है, उसके अंतिम संस्कार के लिए हम लोग कफन तैयार कर रहे हैं, कफन बुन रहे हैं। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ में आया होगा। और इस तरह से Sarojini Naidu ने हमारे लाइफ की 3 स्टेजेस जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इन्होंने बहुत ही छोटे से पोएम में एक्सप्रेस कर दिया अपनी फीलिंग्स को, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.